कौन सी साड़ी पैनू ये रेड हो ये पैनू या ग्रीन वाली हर फंक्शन में यही दोनों साड़ीया रिपीट करते हो अब तो मेरे खाल में गेस्ट वगरा को भी याद हो गया होगा कि मिर बस दो ही साड़ीया है बस भगवान करें इस पर किरन न मिल जाए वो मिलती है तो इतने गंदी तरीके से ताने मारती है हाई नू इस फंक्शन में भी तुमने वही साड़ी पैल नहीं हर फंक्शन में में तुम दो ही साड़ीया रिपीट करती हो मुझे देखो हर फंक्शन के लिए नई साड़ी मैचिंग जूलरी और यह डाइमन रिंग है हमी हस्बन ने जिलाय अच्छे लग रहे हैं और तुम भी यार थोड़ा तो अपने उपर ध्यान दिया करो मेरे हस्बंड की कोई ज्यादा सेलरी नहीं है तुमारे हस्बंड से और ना मैं कोई जॉब करती हूं लिकिन मैं थोड़ा स्मार्ट ली खर्चा करती हूं इसलिए अपने अपको इसमें घर चलाओंगी बच्चों की फीज भरूंगी या अपने लिए साड़ियां खरीदूंगी काश मेरे पास भी इतने पैसे होते हैं कि मैं हर महीने अराम से कर्चा कर सकती और घर भी अच्छी तरीके से चला पाती है यह तो बस सपना ही है क्या तुम भी हर महीने 30-40,000 कमाना चाहती हो वो भी घर बैठे हाँ बिल्कुल मैं भी कमाना चाहती हूं तो यह वीडियो पूरी देखो और घर बैठे कमाओ और अब तुम्हें कोई भी साड़ी रिपीट करने की ज़रुद नी किसी भी फंक्शन में हाई एव्रिवान मैं हूँ अनुपम और आज की व मैं यह कुख आफि कि यह संव ज़र और अच्पों पर रीर ज। में वर्ले मर्कित प्लेश। फ्लिपकार्ट, स्नापडेल, यह समाने की वज़े से लोगों ने उस पर भी रेजिस्टर कर लिया, लेकिन जो ऑनलाइन रिसेलिंग का बिजनस होता है, यह काफी ताम जहाम वाला होता है, इसमें काफी इंवेस्टमेंट करनी पड़ती है, आपको अकाउंटिंग सॉफवेर होना चाहिए, आपके पास जीएस्टी नमर होना चाहिए, आपके पूरी टीम होना चाहिए, कैटलोग अपलोड करने के लिए आपके पास या तो आप बाहर से हैर करवाना पड़ेगा आपको, या आप खुद के पास स्टाफ रख सकते हैं, तो डिपेंड करता है कि आप कि इतना बड़ा इंवेस्टमेंट करना चाहते हैं, उससाब से आप प्रॉफिट कमा सकते हैं, लेकिन आज जो मैं आपसे बात करने वाले इंजेस बिजनस की बारे में, वो भी एक उनलाइन रिसेलिंग बिजनस है, लेकिन जीरो इंवेस्टमेंट के साथ, आपको हरानी होगी, कि मुझे भी जब मैंने सुना था, मुझे काफी हरानी होई कि ऐसा कैसे हो सकता है, कि हम एक रुपय भी ना लगाएं, और हम घर बैटे 30-40 अजार रुपय कमा सके हैं, और वो भी बिना टाइम पूरा दिन यह नहीं कि आपको पूरा दिन इसके पीछे लगना पड़ेगा, जबकि आप दूसरा online reselling business होता है, या कोई भी reselling business होता है, तो आपको time देना ही पड़ता है, पर इसमें ऐसा कुछ नहीं है, और खास करके housewife और students के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि housewife को घर की काफी सारी जिम्मिदारिया निभानी होती है, और students को पढ़ाई करना होता ह तो उनको time की कमी होती है, तो इसलिए कुछ ऐसा होना चाहिए, जिसे कि पैसा भी कमा पाए और time भी उन्हें जादा ना लगे, आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ, एक app के बारे में, इस app का नाम है, Misho app, जी हाँ, यह एक online reselling app है, और इससे आप समान बेज सकते हैं, ब प्लेय स्टोर में भी इसकी काफी अच्छी रेटिंग है, जिसे आप Misho की app डाउनलोड करते हैं, तो यह इसका home page है, इसमें काफी सारी categories है, काफी सारी variety है, अब जिसे साडी का है, shoes है, और dress material है, तो मैं साडी का सिलेक करती हूँ, catalog, तो साडी का जो catalog है, इसमें काफी सार variety की साडिया है, और इसमें जो description है, सबसे अची बात है, कि description आपको हर एक के साथ लिखना नहीं पड़ेगा, इसको उपर से आप copy कर सकते हैं, और उसके बाद जैसे मैं entire catalog, पूरा catalog select कर रही हूँ, इकी बार में, तो यह मैंने select कर लिया, और उसके बाद जो भी मेरा group है, अ number, और उसके मैं भेज गी हूँ, पूरा catalog, जो साड़ी का मैंने select किया था, और यह सारा का सारा catalog चला जाएगा, उसमें आपको अलग-अलग से कुछ भी भेजने की जूरत नहीं है, select entire catalog करेंगे, तो सारा का सारा, जो catalog select किया है, वो चला जाएगा, उसके बाद जो description हमने copy कि किया था, वो मैंने paste कर दिया, जिसमें कि सभी सारी की length और उसकी साथ blouse piece है कि नहीं, blouse piece का क्या material है, सारी का material है, सारा कुछ description में आ जाएगा, और किते दिन में deliver होगा, और जैसे कि, जैसे मैंने जिसको से भेजा है ये, और अगर उन्होंने interest दिखाया या उन्हें कोई प तो इसकी कीमत 500 रुपे है, तो जिन्होंने भी आपको order दिया है, पहले आप उनसे सारी detail लीजे कि उनका shipping address, और उनको payment mode क्या रखना है, cash on delivery या prepaid जो भी रखना है, वो सारा हम ले लेंगे detail, और उसके बाद हम मीशो आप में जाके, जो भी order उन्होंने दिया है, हम अपने फ्रेंड के बिहाब पे place करेंगे, तो जैसे मैंने ये साड़ी सेलेक किया, इसको कार्ट में डाला, साड़े 500 रुपे की साड़ी है, और उसके बाद हम payment option चूज करेंगे, जो हमारे फ्रेंड ने बोला होगा, तो मैं COD cash on delivery का option चूज करती हूँ, इसमें तीन तरह के payment है, और ये मैंने सेलेक किया, COD वाला option, cash on delivery, और उसके बाद हम इस पे proceed करेंगे, प्रोसीड करने के बाद, जो हमारे फ्रेंड का डिटेल है, एड्रस होगारा, वो हमने फिल कर लिया, जो भी एड्रस है, पिन कोड के साथ आप प्रॉपर एड्रस ले लीजे, उसके बाद फोन नम्मर होगार है, ले लीजे, फ्रेंड का, जहां पर आपको भेजना है, या जो भी आपके फ्रेंड का ड्रस है, यह हो चुका है, उसके बाद फोन नम्मर डालके, फिर आगे प्रोसीड करेंगे इसे, उसके बाद एक ऐसा टैप खुल जाता है, जहां में अपना मार्जिन एड करना है, अब यह 500 रुपे की साड़ी है, अब इसमें हमें अपना मार्जिन, अपना प्रॉफिट मार्जिन एड करना है, तो मैं यहां पे 700 रुपे लिख रही हूँ, यह प्रॉफिट मार्जिन एड करने के बाद का अमाउंट है, मतलब 1.500 रुपे का मार्जिन, मैंन Profit Margin अपना Add किया तो ये 700 रुपे की साड़ी मतलब 700 रुपे की साड़ी उनके पास पहुँचेगी उनको 700 रुपे पे करना होगा आपके Friend को या जिन्होंने Order Place किया है और उसके बाद हम Order Place कर देंगे और ये Order Place होने के बाद जिभी Deliver हो जाएगा उसके 10 दिन के अंदर आपके अकाउंट में 1500 रुपे जो Margin का हो आ जाएगा और Order टैब पे क्लिक करके आपने जो भी Order Place किया है वो सारा आप चेक कर सकते हैं सारा Detail ऐसमें कि कितने का Order है और कब Delivery वगरा सारा कुछ है आप Detail इसमें देख सकते हैं और 10 दिन का टाइम मीशो इसलिए लेता है कि अगर इनके कोई Return वगरा है तो Return के लिए 7 दिन का टाइम होता है तो वो सब सारा निप्टा के तब आपके अकाउंट में पैसे आएगे आपके Margin के और आपके Bank अकाउंट में डारेक्ट आ जाते हैं उसके बाद अगर आपको कोई Problem लगती है तो Learn वाला जो Tab है उसके आप प्लिक कर सकते हैं और Hindi, English में दोनों तरह की वीडियो हैं कि आप मीशो से कैसे कमा सकते हैं अपना Margin कैसे Add कर सकते हैं और भी बहुत तरह की चीज़ें कैसे आप अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं एक Business की तरह तो ये दोनों languages में हैं Hindi, English दोनों में आपको जो अच्छा लगे आप उसमें इसको यूज कर सकते हैं और भी बहुत सारे option हैं जैसे कि अगर आपको ज़्यादा problem लगती है तो आप direct customer care में call भी कर सकते हैं तो आपको एक-एक step समझा देंगे और ये use करना काफी easy है और इसके tutorials काफी सारे आपको मिल जाएंगे online भी और कोई भी अगर आपको अपने account के बारे में जानना है कि कितने पैसे आए, कितना pending है वो सारा आप account tab में check कर सकते हैं और इसके लिए जो account tab है उसमें आप अपना bank detail होगा रहा जो भी आपका bank account number है वो सारा कुछ आपको fill करना होगा जिसे कि मीशो direct आपके bank account में पैसे देगा ये आपको इंदान नहीं करना पड़ेगा कि हाँ आपके पास cash आएगा ये जो भी आपके account में direct आजाएगा 10 दिन के अंदर मतब order deliver होने के 10 दिन के अंदर तो ये सब भी कोई जंजट नहीं है सारा कुछ मीशो की जिम्मेदारी है और उसकी बाद अगर आप किसी को refer करते हैं तो उससे भी आप अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हैं तो ये मेरे कहल में तो बहुत अच्छी ऑपरचुनिटी है घर बैठे पैसे कमाने का एक मर्ज जैसे आपने order place कर दिया तो उसकी बाद delivery, payment, collection और अगर कोई return होता है वो सारा कुछ मीशो खुद हैंडल करता है तो इसमें भी हमें कुछ नहीं करना पड़ता और आप अपना जो भी order आपने प्लेस किया है अपने कस्टमर के विहाद पे वो सारा इस order time में चेक कर सकते हैं कि उसका क्या status है, कितने order pending हैं, कितने डिलीवर होगे सारा डिटेल आपको मिल जाएगा इसमें आजकल जैसे कि हर किसी के phone में WhatsApp जरूर होता है और हर कोई किसी ने किसी WhatsApp ग्रूप का मेमबर जरूर होता है तो आप इसे अपने WhatsApp ग्रूप के भेज सकते हैं अपने फ्रेंट्स को भेज सकते हैं या अपने relative को भेज सकते हैं, individually भेज सकते हैं, group में भेज सकते हैं और आप चाहें तो Facebook पे भी इसको share कर सकते हैं, मीशो का catalog और जिसे आप Facebook पे मीशो का catalog शेयर करेंगे तो इसमें आपका, मतलब जो आपने catalog शेयर किया वही दिखेगा, उसमें मीशो का कहीं भी नाम नहीं आएगा तो लोगों को लगेगा कि आपका ये product है, आप उसे sale कर रहे हैं और आप चाहें तो अगर अपने business को बहुत seriously करना चाहते हैं, तो Facebook पे अपना एक business page बना लीजिए उस पे जो भी मीशो का catalog जो आपको लगता है, जिस category में बेचना चाहते हैं या जरूरी नहीं है कि आपको एक ही category में sale करना है, आप दो-तीन category भी select कर सकते हैं तो वो सारे catalog आप उस पे share करिए, और उसके बाद जैसे आपके पास कोई order आता है, तो आप मिशो में इस तरीके से, जैसे मैंने अभी आपको बताया है कि इस तरीके से place करना है, अपना margin रखके, आप उसे order place कर सकते हैं, वो आपके customer तक deliver हो जाएगा और इससे आप जैसे job करते हैं, तो उतनी time आपको देना पड़ेगा, आपको जब free time हो, आप अपने friends, relatives, जो आपको लगे, आप उनको जो भी catalog आपको अच्छा लगता है, उसमें से भेज सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा और असान तरीका मुझे लगा घर बैठे पैसे कमाने का 30-40, आप आराम से कमा सकते हैं, और आप चाहें अगर जाद आप seriously करेंगे, तो और कई जादा कमा सकते हैं, तो मैंने इसका link description में दे दिया है, वहाँ जाके आप download करिए, और एक बार try आपको जरूर करना चाहिए, मिलती हूँ आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाए सकते हैं.